ओम शांति। चौदह तारीख के बाबा के साकार अनमोल धारणा युक्त मधुर महावाक्य हैं, जिनमें बाबा ने कहा, बच्चे इस पुरानी दुनिया को देखते हुए भी नहीं देखना, सुनते हुए भी मत सुनो। इस पुरानी दुनिया से बेहद का वैराग चाहिए। इसके साथ साथ बाबा ने बच्चों को धीरज दिया है कि बच्चे धीरज धरो, तुम्हारे सुख के भरे दिन आ रहे हैं। <coughs> सॉरी, और बाबा मिल गया तो हमारे लिए जो सुख का सागर है वो सुख ही सुख है। फिर बाबा ने कहा, तुम बच्चे सेल्वेशन आर्मी हो, इस विश्व के डूबे हुए बेड़े को पार करने वाले तुम बच्चे ही हो। फिर बाबा ने कहा, अपने दिल बाबा, क्योंकि पुरानी दुनिया है, इससे तो हमें दिल उठाने <coughs> बाप से और नई दुनिया से ही दिल लगानी है। नई दुनिया में हम जाएंगे, वहाँ पर क्या करेंगे, कैसे महल होंगे, किस प्रकार से पढ़ाई पढ़ने जाएंगे, कितना आपस में प्रेम होगा, प्यार होगा। तो यही मंथन चिंतन चलते रहना चाहिए। और योग लगा करके बाबा ने कहा पक्के बनो, अभी तक कच्चे नहीं। वर्तमान समय अपने मन को शक्तिशाली बनाने के लिए बाबा की पावरफुल याद चाहिए। हर आत्मा को अपने दिल को मजबूत पक्का बनाना है, क्योंकि संसार में कैसी सिचुएशन आ रही है प्रैक्टिकल में सुन भी रहे हैं, देख भी रहे हैं। तो केवल हमारी सेफ्टी का साधन बाबा की याद ही है। मीठे बच्चे, ज्ञान के <coughs> तीसरे नेत्र से बाप को देखो और बाप को ही याद करो। इस शरीर को देखते हुए भी नहीं देखो। क्वेश्चन, इस पुरानी दुनिया में रहते हुए तुम बच्चों को कौन सा डायरेक्शन मिला हुआ है? आंसर है, मीठे बच्चे, ये पुरानी दुनिया जिसमें तुम रहते हो ये कब्रिस्तान होनी है। इस पर रावण का राज्य है, इनसे दिल नहीं लगाओ। यहाँ रहते बुद्धि की आसक्ति नई दुनिया में जानी चाहिए। गृहस्थ व्यवहार में भल रहो, परंतु कमल फूल समान रहो। सबसे तोड़ निभाओ। बुद्धि योग एक बाप से लगा रहे, ज्ञान योग में पक्के बनो। किसी भी हालत में खुशी कम ना हो। धीरज रख कर्म बंधन को काटते जाओ।
गीत के बोल हैं, धीरज धर मनवा धीरज धर, तेरे सुख के भरे दिन आएंगे। मनुष्य मनुष्य को धीरज धरने के लिए तब कहते हैं जबकि वह दुखी बीमार होते हैं। यहाँ तो तुम मनुष्य मत पर नहीं चलते, तुम ईश्वरीय मत पर चल रहे हो, सो भी सब नहीं चलते। ईश्वर जिसको सत्य बाप, सत्य टीचर, सत्य गुरु कहा जाता है, उनकी मत तो नामी ग्रामी है। भगवान ने ही श्रीमत दी थी मनुष्य से देवता बनने की अथवा दैवी दुनिया के मालिक बनने की। इतनी ऊंची मत और कोई दे न सके, क्योंकि मनुष्य मात्र सब पतित भ्रष्टाचारी हैं, <clears throat> तो वह मत भी तो ऐसी ही देंगे जैसी जिसकी बुद्धि होगी। और ये कलयुगी दुनिया तो है ही भ्रष्टाचारी रावण राज्य, तो मनुष्य मत कैसी देंगे? वही देंगे ना। तुम बच्चे ही जानते हो कि हमको शिव बाबा मत दे रहे हैं। ऊंचे ते ऊंचे बाप की ऊंचे ते ऊंची मत है। उनको तो कोई भ्रष्टाचारी पतित नहीं कहेंगे, पतित ही उस निराकार बाप को बुलाते हैं। साकार की तो बात नहीं, इसलिए कहा जाता है मनुष्य की मत सुनो। Hear no evil, see no evil, talk no evil, सबसे पहले थिंक नो इविल। भले यह आंखें मनुष्यों को तो देखती हैं, परंतु तुमको तीसरा नेत्र मिला हुआ है जिससे उनको देखना है और उस बाप को ही याद करना है। दूसरा कोई नहीं जिसको तीसरा नेत्र हो, जिससे वह बाप को देख सके। तुम समझो बाप को देखने जाएंगे, बुद्धि में है तो यह आत्मा है ना। तुम आत्मा को देखते हो, जीव आत्मा कहना चाहिए। सिर्फ बहन कहने से आत्मा को भूल जाते हैं। यहाँ समझाया जाता है तुम इस शरीर को भूल जाओ, अपने को आत्मा समझो, बाप को याद करो, उनको देखो दिव्य चक्षु से। शिव बाबा को ज्ञान का तीसरा नेत्र जो बाबा ने जन्म से ही हम बच्चों को दिया है, उस ज्ञान के तीसरे नेत्र से ही शिव बाबा को देखो और सभी आत्माओं को देखो। तो बाबा को देखो और याद करो।
तुम्हारी आत्मा को अब सूझना मिला है कि हमारा बाप कौन है, कहाँ रहते हैं, उनसे हमको क्या मिलना है। तुम्हारे मिसल दुनिया में कोई भी नहीं जो बाप से वर्षा लेने का पुरुषार्थ करते हों। जब तक कोई बच्चा ही न बने तो बाप से वर्षा कैसे ले सकते हैं? बाप का वर्षा तो बेशुमार है। ऊंचे ते ऊंचा है सूर्यवंशी राजा रानी बनना। बैरिस्टरी भल पास करते हैं, परंतु उनमें भी नंबरवार होते हैं। कोई तो बहुत कमाते हैं, कोई तो पेट भी मुश्किल भरते हैं। अब तुम जानते हो हम ईश्वरीय राजाई प्राप्त कर रहे हैं। कोई भी मनुष्य को कोई कब कह न सके कि यह सत्य बाप है, सत्य टीचर है और सतगुरु है। सिवाय शिव बाबा के कोई भी देधारी न सत्य बाप हो सकता है, न सत्य टीचर हो सकता है, न सतगुरु। केवल शिव बाबा ही हैं और सब गुरु लोग हैं। गुरु हो सकते हैं मगर सतगुरु नहीं। सतगुरु सत्य बोलने वाला एक ही है, <clears throat> बाकी सब झूठ बोलने वाले हैं। वह सच्ची सदगति किसी को दे नहीं सकते। सतगुरु की महिमा हम तुम भी नहीं जानते थे। कोई की भी बुद्धि में नहीं आएगा कि वह सत्य बाप, सत्य टीचर, सतगुरु कैसे है। वह तो सर्वव्यापी कह बात खत्म कर देते हैं। वह परमात्मा को अलग समझते ही नहीं कि वह बाप है। परमात्मा हमारा बाप है, ये समझते ही नहीं मनुष्य मात्र। और हम उनके बच्चे हैं। कह देते हैं सब बाप ही बाप हैं, क्योंकि सर्वव्यापी कह देते हैं। इनसे भी नीचे ठिक कर भीतर में परमात्मा को ठोक दिया। तो बाप समझाते हैं ऐसे है नहीं। तुम बच्चों को <coughs> अब निश्चय हुआ है कि बरोबर बाप सत्य, हाँ बरोबर बाप सत्य बाप, सत्य टीचर और सत्य गुरु एक ही है। उनको कोई जानते नहीं। अगर जानते हो तो वहाँ जा भी सके ना। किसी को जाना जाता है तो उनके नाम, रूप, देश, काल सबको जाना जा सकता है, नहीं तो जानने से फ़ायदा ही क्या।
मनुष्य सब दुखी हैं इसलिए शांति चाहते हैं। उनको ये पता नहीं है कि हम असूल शांति धाम के रहने वाले हैं। वहाँ से हम आते हैं। हम आत्मा का स्वधर्म शांति है। बाबा गुरुओं के लिए समझाते हैं, वह किसी को सदगति दे नहीं सकते। वह डराते हैं, कहते हैं गुरु का निंदक ठोड़ ना पाए। वास्तव में ये सब बातें बेहद के बाप के लिए हैं कि असुर, हाँ, बाबा के लिए ही हैं ये सब बातें सत्य की, कि अगर तुम मेरी निंदा कराएंगे तो सत्युग का ऊंच ठोर पा नहीं सकेंगे। शिव बाबा का बनकर के अगर शिव बाबा की निंदा कराते हैं तो सत्युग में ऊंच पद अर्थात ठोर पा नहीं सकते। ठोर का तो कुछ पता ही नहीं। साधना करते रहते हैं परंतु साधना करने से सदगति को पा नहीं सके। और बाप ही आकर धीरज देते हैं, तुम जानते हो बरोबर चौरासी जन्मों का चक्कर लगाया है, हम बहुत दुखी हैं। जब तक सुखधाम का साक्षात्कार ना हो तो दुख धाम समझे कैसे। अभी तुम जानते हो ये दुख धाम है, अल्पकाल का सुख है। इस अल्पकाल की राजाई में कितनी खुशी होती है। मनुष्यों को समझते हैं हम तो बहुत अच्छे हैं, समझते हैं गांधी ने राम राज्य स्थापन किया, परंतु नहीं, यह तो और ही तीखा रावण का राज्य बन गया है। सब कहते हैं पतित भ्रष्टाचारी, आगे सिर्फ पतित थे, अब तो भ्रष्टाचारी भी कहते हैं। तो यह है कलयुग के अंत, कितनी रिश्वत है। बाप आकर सारी दुनिया के मनुष्य मात्र को कहते हैं अब धैर्य धरो, परंतु जानते ही नहीं, सुनते भी नहीं, जानते नहीं सतयुग आएगा ये भी नहीं जानते, फिर सुनते भी नहीं। पिछाड़ी में सबको मालूम पड़ेगा। प्रदर्शनी में भी यही दिखाते हैं कि कैसे दुख की दुनिया को हटाए सुख की दुनिया बना रहे हैं। <clears throat> आखिर सब सुनेंगे तो सही ना। एक तरफ माया सबके गले घुटती रहती है और दूसरी तरफ बाप अपनी पहचान देते रहते हैं। अब तो ढेर मनुष्यों को आवाज़ पहुंचाना है। जितनी जितनी महिमा निकलेगी तो फिर अखबारों में भी जोर से पड़ेगा, <coughs> फिर बहुत आएंगे। ये मेहनत है। धर्म अथवा मठ आदि स्थापन करना तो बहुत सहज है। बोधि धर्म की एक स्पीच की सत्तर साठ सत्तर हजार बोधि बना दिए। यहाँ तो मेहनत है, तभी तो गीता में लिखा है कोटों में को को में भी कोई निकलते हैं, इसलिए मेहनत है। माया बड़ा जोर से सामना करती है। यहाँ तो माया के साथ युद्ध की बात है ही नहीं। और धर्मों में यहाँ माया से युद्ध करने में मेहनत है और मुख्य बात यहाँ पर पवित्रता की है। वहाँ कोई पवित्र नहीं बनते हैं। खान पीन का भी वो शुद्धता नहीं होती है जो यहाँ पर होती है, इसलिए कोर्टों में को और कोई जगह पवित्रता की बात ही नहीं। वह तो घर से वैराग आता है या कुछ चोरी पाप आदि करते हैं तो संन्यास धारण कर लेते हैं। इसलिए चोरों को पकड़ने के लिए भी गवर्नमेंट को संन्यासी, सीआईडी आदि रखने पड़ते हैं। दलालों के रूप में, व्यापारियों के रूप में भी सीआईडी होते हैं। पुलिस का गुप्त काम बहुत चलता है। दोस्ती के बहाने से सोने के व्यापारियों से मिल जाते हैं, फिर सब कुछ मालूम पड़ जाता है। धंधे वाले धंधा भी करते तो सीआईडी भी करते। दुनिया बहुत मुसीबतों में फंसी हुई है। तुम बहुत भाग्यशाली हो। हाँ, दुनिया कैसे कैसे मुसीबतों मुसीबतों में फंसी पड़ी है, तो तुम भाग्यशाली हो जो इन सब मुसीबतों से दूर निकल आए हो। दुनिया में तो मुसीबत ही मुसीबत है। तुम्हारे लिए बहुत प्राप्ति है, वह तो दुखी होकर मरते हैं। तुम बैठे हो यह शरीर छोड़ने के लिए। कहाँ पुराना शरीर खत्म हो तो हम वापस बाबा के पास जाएं। सचमुच ऐसी दिल होती है, अब तो <coughs> बाबा के पास परम धाम जाएं। दिल लगी बाप के साथ और नई दुनिया के साथ, तो पुरानी दुनिया क्या काम की है? यह तो पुराना कपड़ा है, इससे वैराग्य आता है। शरीर रूपी कपड़े से अब वैराग्य आता है। सन्यासियों को वैराग आता है घर बार से। स्त्री को नागिन समझते हैं, तुम्हारा तो सच्चा सच्चा वैराग्य है। गाया भी जाता है ज्ञान, भक्ति और वैराग्य। ज्ञान मिलता है पुरानी दुनिया से वैराग्य करो। यह कब्रिस्तान बनना है। वह है हद का संन्यास, उन्हों को ये मालूम नहीं है कि पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है। वह कहते हैं हम घर में इकट्ठा रह नहीं सकते, उन्हों को घर से वैराग्य होता है और वह जंगल में चले जाते हैं। तुम्हारा तो है बेहद का वैराग्य, सारी पुरानी दुनिया से, पुराने संस्कारों से, विकारों से बेहद का वैराग्य। परंतु इनका किसी को पता नहीं है। तुम कहेंगे हमको सारी पुरानी दुनिया से, कब्रिस्तान से वैराग्य है।
ये रावण राज्य है तो ऐसा कौन मूर्ख होगा जो पुरानी दुनिया से दिल लगाएगा? जब तक पूरी तैयारी हो जाए, सतयुग आने का समय भी हो तो लड़ाई लगेगी। कहीं लिखते हैं कि भल बैठे घर में हैं परंतु मूंझते हैं कि क्या करें। ममत्व अगर नहीं रखें तो संभाल कैसे हो? बाप कहते हैं बच्चे रहना तो यहाँ ही है। ये तो बुद्धि से भूलने की बात है, बुद्धि से सारी पुरानी दुनिया को भूलना है, किसी को भी याद नहीं करना है सिवाय एक बाबा के। <clears throat> ममत्व अगर नहीं रखें तो संभाल कैसे करें, ऐसे लोग कहते हैं। परंतु बाप कहते हैं बच्चे रहना तो यहाँ ही है, परंतु बुद्धि की आसक्ति अब नई दुनिया में जानी चाहिए। सच्चा लव उससे उसमें जाना चाहिए, शिव बाबा में और नई दुनिया में। इस पुरानी दुनिया से वैराग्य, देही से भी वैराग्य, तो बाकी क्या रहा? बहुत पूछते हैं बाबा आप कहते हो दोनों तरफ तोड़ निभाना है, सो तो ज़रूर करना है। अगर तोड़ नहीं निभाएंगे तो सन्यासियों के मिसल हो जाएंगे। तो गृहस्थ व्यवहार में रहते पवित्र रहो, देही अभिमानी बनने का पुरुषार्थ करो तो बुद्धि योग बाप से लग जाएगा। मैं आत्मा हूँ, बाप के पास जाना है। बाप कहते हैं गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान बनो। ज्ञान और योग नहीं होगा तो लटक पड़ेंगे। हर एक की जन्म पत्री अलग अलग हैं, हर एक के लिए युक्ति भी अलग अलग मिलती है। कोई तकलीफ हो तो पूछो। कोई भी हालत में खुशी का पारा चढ़ना चाहिए। हम घर जाते हैं, फिर आएंगे नई राजधानी में। बाकी थोड़ा समय है, पार्ट बजाना है, ममत्व तोड़ते जाना है। हर एक का कर्म बंधन अलग अलग है, कोई का हल्का कोई का भारी है। बाबा से युक्ति लेकर धैर्यता से कर्म बंधनों को काटते जाना है। इसमें गुप्त मेहनत चाहिए। बुद्धि को यात्रा में ले जाने की मेहनत है। घड़ी घड़ी बुद्धि योग टूट पड़ता है। अब परिपक्व बन जाएं तो कर्मातीत अवस्था आ जाए। अभी तो अनेक प्रकारों के विकल्पों के ही तूफान लग पड़ते हैं, एकदम नींद ही फिट जाती है। विकल्पों को ही तूफान कहते हैं। और सत्संगों में यह बातें नहीं होती। वहाँ तो कनरस है, फायदा कुछ भी नहीं।
यहाँ तो ये पढ़ाई है आमदनी के लिए, पढ़ाई को कनरस नहीं कहेंगे। तो बाप समझाते हैं यह अंतिम जन्म है, पुरानी दुनिया खत्म हो जाने वाली है, तो क्यों ना श्री मत पर चलकर ऊंच पद पाएं। जब तक इसमें होशियार हो जाओ तब तक शरीर निर्वाह अर्थ कर्म तो करना ही है, फिर इस ईश्वरीय सर्विस में लग जाना है, सारी दुनिया को सेल्वेज करना है। तुम हो सेल्वेशन आर्मी, नर्क से निकाल स्वर्ग में ले जाते हो। वह सेल्वेशन आर्मी ये नहीं जानते कि विश्व का बेड़ा डूबा हुआ है, सब रावण की जंजीरों में फंसे हुए हैं, सारी विश्व को अब सेल्वेज करना है। इसमें तो बाप की मदद, हाँ बाप की मदद चाहिए, वो शक्ति चाहिए, पावर चाहिए सारी दुनिया को सेल्वेज करने के लिए। तुम रूहानी सेल्वेशन ईश्वरीय आर्मी हो। मनुष्य मात्र को <coughs> रावण के पंजे से छुड़ाना है, इतना नशा चाहिए। वह जिस्मानी सोशल वर्कर तो ढेर हैं, तुम कितने थोड़े हो। यहाँ तो मनुष्य भी ढेर, सतयुग में मनुष्य बहुत थोड़े होते हैं। तुम थोड़े बच्चे ही रूहानी बाप से वर्षा लेते हो। ये अंतिम जन्म जो कोड़ी जैसा है, उनको हीरे जैसा बनाना है। एक आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना, अनेक धर्मों का विनाश। बाप ही एक धर्म की स्थापना करते हैं और कराते हैं। सैपलिंग लगाने अथवा स्थापना करने में बहुत मेहनत लगती है। जब तक किसी को बाप समान नहीं बनाया तब तक खुशी का पारा नहीं चढ़ेगा। खुशी का पारा तब चढ़ेगा जब दान करेंगे। जिसके पास धन हो और दान ना करें उनको मनहूस कहा जाता है। यहाँ फिर ऐसे नहीं है, जिनके पास है वह तो देते रहेंगे, नहीं तो समझेंगे इनके पास धन ही नहीं है। जो होगा तो ज्ञान धन कर, दान करेंगे, अगर नहीं करते तो ये समझा जाता है <clears throat> कि इनके पास ज्ञान धन है ही नहीं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बाप दादा की को रूहानी, हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते।
धारणा के लिए मुख्य सार हैं, ईश्वरीय सेल्वेशन आर्मी बन विश्व के डूबे हुए बेड़े को पार लगाना है। मनुष्यों को कोड़ी तुल्य से हीरे जैसा बनाना है। ज्ञान धन दान करने में कंजूस नहीं बनना है। सेकंड पॉइंट है, अपनी दिल बाप और नई दुनिया से लगानी है। इस पुरानी देह से बेहद का वैरागी बनना है। वरदान है दिव्य बुद्धि द्वारा सदा दिव्यता को ग्रहण करने वाले सफलता मूर्त भाव। बाप दादा द्वारा जन्म से ही हर बच्चे को दिव्य बुद्धि का वरदान प्राप्त होता है। जो इस दिव्य बुद्धि के वरदान को जितना कार्य में लगाते हैं उतना सफलता मूर्त बनते हैं, क्योंकि हर कार्य में दिव्यता ही सफलता का आधार है। दिव्य बुद्धि को प्राप्त करने वाली आत्माएं अदिव्य को भी दिव्य बना देती हैं। वह हर बात में दिव्यता को ही ग्रहण करती हैं। अदिव्य कार्य का प्रभाव दिव्य बुद्धि वालों पर पड़ नहीं सकता। स्लोगन है, स्वयं को मेहमान समझकर रहो। इस संसार में हम सब मेहमान हैं, ये समझ करके रहेंगे तो महानता भी आएगी, उपराम भी रहेंगे, खुशी भी होगी। घर परिवार में रहते हुए न्यारे रहेंगे और शिव बाबा के प्यारे रहेंगे। तो स्वयं को मेहमान समझकर रहो तो स्थिति अव्यक्त व महान बन जाएगी। अमृत वेला है, सभी अमृत वेले दिल खुश मिठाई खाते हो। सेवाधारी आत्माएं रोज दिल खुश मिठाई खाएंगे, दूसरों को भी खिलाएंगे। फिर आपके पास दिल शिकस्त की बातें भी नहीं आएंगी। जिज्ञासु यह यह बातें लेकर नहीं आएंगे, नहीं तो इसमें भी समय देना पड़ता है। फिर यह टाइम बच जाएगा और इसी टाइम में अनेकों को दिल खुश मिठाई खिलाते रहेंगे। ओम शांति।